सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम Mandeep dullat. दोस्तों आज हम Camera Comparison देखने वाले हैं Vivo X60 Pro and X60 Pro Plus का। दोस्तों X60 and X60 Pro में कोई ज्यादा difference नहीं है, सिर्फ Gimble Stabilization का difference है। X60 Pro में लगे हैं triple cameras and X60 Pro Plus में लगे हैं क्वाड कैमरास। दोस्तों अभी हम कैमरा का comparison देखेंगे, बने रहे मेरे वीडियो के एंड तक।
दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कैमरा की स्पेसिफिकेशन बताना चाहता हूँ। X60 में main camera 48 megapixel, aperture 1.79, Sony IMX598 OIS optical image stabilization की सपोर्ट मिलती है। X60 Pro में 48 मेगापिक्सल, अपर्चर 1.48 एंड साथ में यहाँ पे Gimble Stabilization की सपोर्ट मिलती है। दोस्तों X60 and X60 Pro में सिर्फ इतना difference है कि यहाँ पे आपको Gimble Stabilization की सपोर्ट मिलती है एंड X60 में आपको Gimble Stabilization की सपोर्ट नहीं मिलती है। X60 Pro Plus का Main Camera बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे आपको 50 megapixel camera, aperture 1.57, ultra sensing GN1 sensor मिलता है। Second camera ultra wide angle X60 and X60 Pro में 13 megapixel, aperture 2.2, 120 degree plus super macro 2.5 centimetre. X60 Pro Plus में 48 megapixel, aperture 2.2, 114 degree gimbal stabilization की यहाँ पे सपोर्ट मिलती है। दोस्तों कैमरा 5 एक्सिस पे रोटेट करता है, जिससे ऑब्जेक्ट को क्लियरली डिटेक्ट कर लेता है जब भी ऑब्जेक्ट मूव करता है वीडियो में। Third camera 50 mm pro portrait lens X60 and X60 Pro में सेम है, 13 megapixel, aperture 2.46, 2x optical zoom and 2x hyper zoom. लेकिन X60 Pro में 32 megapixel, aperture 2.08, 5x optical zoom. X60 Pro Plus में लगे हैं quad cameras. Fourth camera 8 megapixel, aperture 3.4 OIS, 5x optical zoom, 60x hyper zoom. अगर हम Selfie Camera की बात करें तो तीनों फोन में सेम कैमरा मिलते हैं, 32 मेगापिक्सल, अपर्चर 2.45। दोस्तों अगर हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें, rear camera video recordings 8K at 30 frame सिर्फ X60 Pro Plus में मिलता है। 4K 1080 pixel, 720 pixel at 30 frames and 60 frames सभी मोबाइल्स में रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर हम सेल्फी वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें, 1080 pixel and 720 pixel at 30 and 60 frames सभी मोबाइल्स में सेम ऑप्शन मिलती है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि X60 and X60 Pro में सिर्फ Main Camera के अपर्चर एंड Gimble Stabilization का difference है, इसलिए मैंने X60 Pro and X60 Pro Plus के difference पे वीडियो बनाई है, जो अभी हम देखने वाले हैं। दोस्तों X60 Pro left side पे and X60 Pro Plus right side पे। इस पिक्चर को मैंने रियर कैमरा के साथ पोर्ट्रेट मोड में क्लिक किया है। दोस्तों यहाँ पे आपको difference देखने को मिलेगा। पहले तो आपको यहाँ पे कलर कंट्रास्ट देखने को मिलेगा, जो कलर कंट्रास्ट X60 Pro का बहुत अच्छा है एंड यहाँ पे आपको ब्लर भी X60 Pro का अच्छा देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट पिक्चर मैंने लो लाइट में क्लिक की है रियर कैमरा के साथ, साथ में यहाँ पे टाइमिंग भी शो हो रही है evening seven P M. Sixty pro plus में लो लाइट का इफेक्ट नहीं शो हो रहा, लेकिन X60 Pro में लो लाइट का इफेक्ट शो हो रहा है। तो सेम टाइम पे सेल्फी क्लिक की है मैंने लो लाइट में, यहाँ पे भी माइनर सा difference शो हो रहा है लो लाइटिंग इफेक्ट का X60 Pro में। इस पिक्चर को मैंने रियर कैमरा के साथ फोटो मोड में क्लिक किया है। जैसे ही हम इस पिक्चर को जूम इन करते हैं तो डिस्टेंस पे हमें ज़्यादा इफेक्ट शो होता है, जैसे यहाँ पे और दूसरी तरफ यहाँ पे आपको थोड़ा difference शो होगा क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा क्लैरिटी शो हो रही है डिस्टेंस पे। थोड़ा सा एंगल भी ज़्यादा कवर किया है प्रो प्लस ने। दोस्तों नेक्स्ट पिक्चर में मैंने इस बोर्ड को फुल जूम के साथ क्लिक किया है। लेफ्ट पे 20x जूम एंड राइट पे 60x जूम के साथ क्लिक किया है। तो दोस्तों X60 Pro में बहुत ज़्यादा इफेक्ट मिलता है 60x जूम का। दोस्तों इस पिक्चर को मैंने वाइड एंगल कैमरा के साथ क्लिक किया तो यहाँ पे आपको इफेक्ट शो होगा क्योंकि एक्स प्रो में लगे हैं क्वाड कैमरास, तो यहाँ पे मोर एंगल कवर करता है। दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों ही मोबाइल्स में बहुत अच्छी colour contrast and image quality देखने को मिलती है। दोस्तों ये पिक्चर मैंने opposite to sunlight click की है। यहाँ पे बैक साइड पे आपको सन शो हो रहा है। इसको मैंने Selfie Camera के साथ क्लिक किया है एंड यहाँ पे थोड़ा सा एंगल होने की वजह से सनलाइट का इफेक्ट शो हो रहा है। दोस्तों इस पिक्चर को मैंने ब्यूटी मोड में क्लिक किया है तो यहाँ पे भी सनलाइट का कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं शो हो रहा। दोस्तों लो लाइट में मैंने पिक्चर को क्लिक किया है। अगर हम क्लोजली difference देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे कितना difference है in the sky. In the sky pro plus में आपको बहुत अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है एंड जैसे यहाँ पे लाइट शो हो रही है तो लाइट का भी यहाँ पे इफेक्ट क्लियरली शो होता है। दोस्तों इसमें नेचुरल कलर शो हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपको ज़्यादा लाइट शो हो रही है और इस पिक्चर में आपको क्लियरली नेचुरल कलर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन प्रो में आपको नेचुरल कलर्स देखने को नहीं मिलते हैं, प्रो प्लस में नेचुरल कलर्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों इस पिक्चर को मैंने लो लाइट में क्लिक किया है और इस पिक्चर में भी आपको ज़्यादा नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं in comparison to pro. Pro plus में आपको ज़्यादा नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं। दोस्तों इस पिक्चर को मैंने नाइट में क्लिक किया है फोटो मोड में और नेक्स्ट पिक्चर में आपको शो कर रहा हूँ नाइट मोड में सेम एंगल से क्लिक किया है। दोस्तों दोनों मोबाइल से मैंने नाइट मोड में इस पिक्चर को क्लिक किया है। इस पिक्चर को मैंने फोटो मोड में क्लिक किया था, लेकिन इस पिक्चर को मैंने नाइट मोड में क्लिक किया है। यहाँ पे आपको फिर से प्रो प्लस में हमें इमेज की क्वालिटी अच्छे देखने को मिलती है।
दोस्तों इस पिक्चर को मैंने आउटडोर क्लिक किया है नाइट में 11 PM। दोस्तों यहाँ पे क्लियरली शो हो रहा है difference, तो यहाँ पे आपको कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है कि जो भी इफेक्ट यहाँ पे शो हो रहा है। दोस्तों इस पिक्चर को मैंने सनलाइट में रियर कैमरा के साथ क्लिक किया है। यहाँ पे कोई आपको ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलेगा, तो हल्का सा कलर कंट्रास्ट का difference देखने को यहाँ पे हमें मिलता है। प्रो प्लस में ज़्यादा कलर कंट्रास्ट शो हो रहा है। पिक्चर को मैंने सेल्फी कैमरा के साथ रूम की सभी लाइट्स ऑफ करने के बाद क्लिक किया है, तो आप difference देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि सेल्फी कैमरा कोई difference नहीं है दोनों मोबाइल्स में। 32 मेगापिक्सल अपर्चर 2.45 की सपोर्ट मिलती है दोनों ही मोबाइल्स में। एंड यहाँ पे मैं आपको एक और पिक शो करना चाहता हूँ जो मैंने ब्यूटी मोड में नाइट मोड में क्लिक किया है। दोनों मोबाइल्स में नाइट मोड की क्वालिटी हमें सेम देखने को मिलती है। दोस्तों अगर हम दोनों मोबाइल्स की कैमरा क्वालिटी की ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो नेचुरली हमें यहाँ पे प्रो प्लस में बहुत अच्छा कैमरा देखने को मिलता है। नेक्स्ट मैं जल्दी वीडियो लेके आऊँगा वीडियो रिकॉर्डिंग्स पे रियर एंड फ्रंट कैमरा के साथ। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.